हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और फ्रेंड्स, हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे स्प्रिंग बूट, जिस, जिसमें हम लोगों ने चार वीडियोस यहाँ पे कवर कर लिए थे। और हम लोगों ने पिछले वीडियो में ये देखा था कि कैसे हम लोग स्प्रिंग इनिशियलाइजर को यूज़ करके अपना प्रोजेक्ट को क्रिएट करेंगे, और मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल भी आपको करके दिखाया था। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे हम लोग स्प्रिंग टूल सूट को download करेंगे। S T S, S T S एक आईडी है स्प्रिंग के एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए। तो स्प्रिंग के एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए आपको कोशिश करनी है कि आप STS use करो, क्योंकि वो बहुत बढ़िया स्प्रिंग के लिए आपको सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। तो बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें मिलेंगी। तो इस वीडियो में आपको ये चीज़ दिखाने वाला हूँ कैसे आप STS को download करोगे अपने सिस्टम में, एंड then एक डेमो प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करोगे, क्योंकि इंस्टॉलेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी लोग नहीं कर पाते हैं। आपके पास एक ऑप्शन और है, आप इक्लिप्स में ही अलग से स्प्रिंग टूल्स का प्लगइन download कर लो। वो मैं किसी वीडियो में बता दूंगा, बट अभी फिलहाल आप इक्लिप्स, आप इक्लिप्स को मत यूज करो, आप यूज कर लो यहाँ पे STS, ठीक है। तो सबसे पहले STS को यहाँ पे download करेंगे हम लोग। कैसे? सिंपली हम लोग यहाँ पे अपना ब्राउजर ओपन कर लेंगे, ठीक है, और क्रोम पे यहाँ पे सिंपली हम लोग गूगल पे जाएंगे और अपना टाइप करेंगे यहाँ पे STS download, simply STS download करेंगे, ठीक है। और जो यहाँ पे सबसे पहले लिंक ओपन होगी इसी को हम लोग यहाँ पे ये, ये वाली, ठीक है, spring dot I O slash tools, तो यहाँ पे टूल्स स्प्रिंग है, इसी वाले को सिंपली हम लोग यहाँ पे क्लिक करके ओपन करेंगे। तो सिंपली आप इस पे जाइए और इसको ओपन कर लीजिए, ठीक है। आप देखोगे तो सबसे पहले ही आपको यहाँ पे देखेगा स्प्रिंग टूल्स 4, ठीक है, और नीचे आओगे तो देखोगे स्प्रिंग टूल्स 4 फॉर इक्लिप्स। आप इक्लिप्स के लिए इसका प्लगइन download कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हो फॉर, देखिए आप यहाँ पे वीएस कोड के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है, और भी आप चीजों के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपली देखिए स्प्रिंग टूल्स 4 फॉर इक्लिप्स पे हम लोग विंडोज पे क्लिक करेंगे तो ये सिंपली एक जार फाइल download करेगा, ठीक है। सिंपली आप देखोगे एक जार फाइल download करेगा जो कि यहाँ पे download हो रही है, 381 MB की फाइल है, ये थोड़ा सा टाइम लेके download हो जाएगी। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग, अपने वर्जन के अकॉर्डिंग यहाँ चूज कर लेना है। ऑपरेटिंग सिस्टम का जो आपका वर्जन है, अगर आपका लिनक्स यूज कर रहे हो तो लिनक्स यूज यहाँ पे download कर लो, मैक यूज करो मैक। मैंने सिंपली यहाँ पे विंडोज के लिए download किया है। अब मैं थोड़ा सा वेट करूंगा, आपको सिंपली देखो यहाँ वेट करना है। जब ये जार फाइल download हो जाएगी फिर इस जार फाइल को सिंपली आपको रन करना है, ठीक है। विंडोज पे हो तो सिंपली रन करना है। तो मैं इसको रन करूंगा, ये अपने आप से एक्सट्रैक्ट कर देगी और एक्सट्रैक्ट करने के बाद सिंपली हमको फोल्डर मिल जाएगा और वहां पे हमारे पास एग्जीक्यूटेबल फाइल मिल जाएगी। तो सिंपली हम उसको क्या करेंगे, रन कर देंगे, that's it. पूरा एग्जैक्टली डिटो इंटरफेस हमारा मिल जाएगा, कौन सा वाला, इक्लिप्स वाला। फिर हम उसी को यूज करेंगे। तो वेट करते हैं जब तक ये download होता है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा download कंप्लीट हो चुका है। अगर आप देखोगे तो यहाँ एक ऑप्शन है शो इन फोल्डर, तो मैं सिंपली शो इन फोल्डर पे क्लिक करूंगा और मेरा यहाँ पे डाउनलोड्स वाला फोल्डर ओपन हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको जहाँ पे इस चीज़ इस वाले सॉफ्टवेयर को रखना है, इसको सिंपली ये जो जार एग्जीक्यूटेबल फाइल है इसको सिंपली कट कर लीजिएगा, कहीं पे भी रखना है आपको, ठीक है। सपोज आप डेस्कटॉप पे रखना चाह रहे हो तो इसको सिंपली कट कर लोगे। सपोज मैं इसको कट कर लेता हूँ यहाँ से और कट करके मैं एफ ड्राइव में ले चलता हूँ और यहाँ पे ले चलता हूँ और सिंपली यूट्यूब में यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे वाली फाइल कट करके पेस्ट हो गई, ठीक है। अब सिंपली आपको करना क्या है, राइट क्लिक करना है और इसको ओपन कर देना है। अब ये जावा से ओपन हो जाएगा क्योंकि ये जार फाइल है, जावा जावा की एग्जीक्यूटेबल फाइल है। तो सिंपली आप राइट क्लिक करिए, ओपन कर दीजिए और देखिए ओपन जेडी के प्लेटफॉर्म बाइनरी से क्लिक कर दीजिए, ठीक है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और मतलब थोड़ा सा टाइम लेने के बाद ये सिंपली ऑटो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी फाइल। तो आप देखोगे यहाँ पे सिंपली एक्सट्रैक्टिंग का ऑप्शन है, ये देखिए एक्सट्रैक्ट हो रहा है, अनपैकिंग स्प्रिंग टूल सूट, ठीक है। जब ये अनपैकिंग हो जाएगा, ठीक है, तो आपके पास एक ऑप्शन मिल जाएगा STS, ये वाला फोल्डर मिल जाएगा। इस फोल्डर को सिंपली ओपन करोगे तो आपको देखोगे स्प्रिंग टूल सूट का एक EXE मिल जाएगा, ये देखिए ये वाली फाइल मिल जाएगी। अब आपको सिंपली कुछ नहीं करना, राइट क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। जब आप ओपन करोगे तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और थोड़ा सा टाइम लेने के बाद, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लेने के बाद ये आपसे वर्क स्पेस पूछेगा। तो ये ये सिंपली क्या करेगा, देखिए डॉक्यूमेंट्स के अंदर work space work space dash spring dash tool dash suite करके इसने बना दिया। सिंपली आप क्या करिए, लॉन्च कर दीजिए। ये क्या करेगा, ये थोड़ा सा टाइम और लेगा, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली अपना इंटरफेस ओपन कर देगा। ये देखिए आपका इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो गया और आपको परेशान होने की कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि ये सिंपली इक्लिप्स का इंटरफेस है, ठीक है। सब कुछ इक्लिप्स की तरह है, इवन सब कुछ इक्लिप्स की तरह है, ठीक है। तो सिंपली आप यहाँ पे नया प्रोजेक्ट्स बना सकते हो, बट आपको यहाँ अब ऑप्शंस, एक्स्ट्रा ऑप्शंस मिलेंगे। दिखाता हूं मैं आपको। जब आपका स्प्रिंग टूल सूट स्टार्ट हो जाएगा तो आपको सिंपली देखिए create a new Java project है, create a new Spring starter project है, ठीक है। ऐसे करके बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। इंपोर्ट कर सकते हो प्रोजेक्ट को जो आपने download या पहले से क्रिएट करके रखा हो। फाइल पे चलते हैं और न्यू पे चलते हैं और यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन है। तो मैं सिंपली स्प्रिंग स्टार्टर प्रोजेक्ट पे क्लिक करूंगा। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो ये आपसे सर्विस यूआरएल देखिए पूछ रहा है, सर्विस यूआरएल पूछ रहा है, ठीक है। इसको यही रहने देते हैं। ये नाम पूछ रहा है तो हम देखते हैं फर्स्ट STS प्रोजेक्ट, ठीक है, फर्स्ट STS प्रोजेक्ट, ठीक है, फर्स्ट STS प्रोजेक्ट है। उसके बाद सिंपली देखिए ये वही सारे ऑप्शन पूछ रहा है जो स्प्रिंग इनिशियलाइजर आपसे पूछ रहा था। टाइप आपका मेवन हो सकता है, ग्रेडल हो सकता है, पैकेजिंग जार हो सकती है, कि वार हो सकती है, वर्जन आपका कौन सा होना चाहिए, ठीक है, लैंग्वेज कौन सी होनी चाहिए, ग्रुप आईडी आपसे पूछ रहा है तो मैं यहाँ लिखता हूँ कॉम डॉट एस टी एस, ठीक है। और आर्टिफैक्ट आईडी आपसे पूछ रहा है, first S T S project perfect है, वर्जन पूछ रहा है, डिस्क्रिप्शन पूछ रहा है तो मैं लिख देता हूँ first project using S T S, ठीक है। और आपसे पैकेज का नाम पूछ रहा है तो पैकेज का नाम जो ग्रुप आईडी है वही मैं पैकेज का नाम रखूंगा, ठीक है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है यहाँ पे, ये आपसे डिपेंडेंसीज पूछ रहा है जो आपको स्प्रिंग बूट प्रोजेक्ट में आपको लगानी है। तो अवेलेबल डिपेंडेंसीज बहुत सारी है यहाँ पे, आप देख सकते हो। सपोज आपको वेब चाहिए तो आप यहाँ पे वेब, वेब लिखो और वेब में आप देखिए वेब में कौन कौन सी डिपेंडेंसी चाहते हो, स्प्रिंग वेब, ठीक है, spring reactive web, spring web services. तो मैं स्प्रिंग वेब पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, आपके पास स्प्रिंग वेब मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप स्प्रिंग वेब सर्विसेज भी चाहते हो तो आप स्प्रिंग वेब सर्विसेज भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, जो मर्जी वो यहाँ से आप ले सकते हो। सपोज आपको थाइम लीफ चाहिए तो ये भी ले लो, ठीक है। अदरवाइज आप MySQL चाहिए तो आप MySQL ले लो, ठीक है। यहाँ से देखो MySQL ड्राइवर, अगर आपको यहाँ पे चाहिए हो जो भी डिपेंडेंसी चाहिए, आपको JPA की डिपेंडेंसी चाहिए तो आप स्प्रिंग डेटा JPA भी ले लो, ठीक है। सिंपली आप नेक्स्ट कर लो, जो जो आपको यूज करना है वो ले लो। और याद देखिएगा क्योंकि ये स्प्रिंग बूट का प्रोजेक्ट है तो जो भी आपने यहाँ पे लिया है सारी कॉन्फ़िगरेशन खुद से हो जाएगी, ठीक है। तो सिंपली आप नेक्स्ट कर लीजिए, ठीक है। अब ये बेस यूआरएल वगैरह पूछ रहा है आपको, कोई दिक्कत नहीं है, इसको आंख बंद कर लीजिए और इसको सिंपली <laughs> फिनिश कर दीजिए। अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा, बस आप इंटरनेट ऑन कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे आप इंटरनेट ऑन करोगे तो आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे इंपोर्ट गेटिंग स्टार्टेड कंटेंट 26%, यहाँ पे थोड़े थोड़ी देर तक का ये टाइम लेगा, download डाउनलोड करेगा, उसके बाद आपका प्रोजेक्ट रेडी हो जाएगा, स्प्रिंग बूट का प्रोजेक्ट। और अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पे आ, कोई भी टॉमकैट वगैरह की भी जरूरत नहीं, क्योंकि ये स्प्रिंग बूट का प्रोजेक्ट है तो इसके अंदर आपके आप अपने आप से टॉमकैट एम्बेडेड मिल जाएगा जैसे ही आप स्प्रिंग वेब की डिपेंडेंसी आप लगाओगे। तो सिंपली जब तक ये download नहीं होता तब तक हम लोग इसको अपने प्रोजेक्ट को टच नहीं करेंगे। आप भी इसको याद रखिएगा, जब पूरा download यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, एग्जैक्टली जैसे हम लोग एंड्रॉयड वगैरह में करते हैं, जब ग्रेडल कंप्लीटली बिल्ड हो जाता है वो तब जाके हम अपने प्रोजेक्ट को टच करते हैं। यहाँ भी आप क्या करिए, इसको कंप्लीट होना हो जाने दीजिए, इंटरनेट आप सिस्टम में अच्छा रखिए। देखिए मेरे सिस्टम में कंप्लीट हो गया तो सिंपली मैं अपने बूट प्रोजेक्ट को ओपन कर सकता हूँ और सिंपली आप देखोगे तो com dot S T S करके फोल्डर है और यहाँ पे आपका मेन फाइल है, देखिए परफेक्ट है। और सब कुछ एकदम इंटरफेस पूरा का पूरा स्प्रिंग का है, पूरा पूरा इक्लिप्स का है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है, नई चीज़ नहीं है। हालांकि बहुत सारे इसने देखिए यहीं से हमारा प्रोजेक्ट बन गया, आपको स्प्रिंग इनिशियलाइजर नहीं यूज करना पड़ा। तो ये STS की फंक्शनैलिटी है, ठीक है। ये हमारा प्रोजेक्ट है और ये हमारा ये हमारा मेन एप्लीकेशन है जहां से हमारा प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा। हमारा ये वाला स्टार्टिंग पॉइंट है हमारे प्रोजेक्ट का और इसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ था पिछले वीडियो में, आप जाके देखिए। तो स्प्रिंग बूट एप्लीकेशन ये बेसिकली एनोटेशन है स्प्रिंग बूट स्प्रिंग बूट का एनोटेशन है। बेसिकली इसका मतलब होता है कि तीन चीज़ें, configuration, enable auto configuration and package scan. तो ये एक चीज़ लगा, इसका मतलब तीन चीज, तीन एनोटेशन का ये काम कर रहा है, ठीक है। तो यही क्लास हमारी कॉन्फ़िगरेशन वाली भी क्लास है, यही क्लास ऑटो इनेबल भी कर रही है हमारे कॉन्फ़िगरेशन को, और यही क्लास पैकेज को स्कैन भी कर रही है। तो ये हमारा बेस पैकेज है basically com dot S T S. इसी के अंदर हमें सारी चीज़ें करनी है। इसके बाहर जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, हमारे कंपोनेंट्स को स्कैन नहीं कर पाएगा। तो हम इसी के अंदर कंट्रोलर बनाएंगे, इसी के अंदर सब कुछ बनाएंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ रिसोर्सेज देखूँ तो हमारे पास स्टैटिक रिसोर्सेज है। स्टैटिक मीन्स यहाँ पे स्टैटिक फाइल्स रख सकते हैं, और टेम्पलेट्स मतलब अपने हम लोग यहाँ पे HTML वगैरह रख सकते हैं, ठीक है। और एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज में सिंपली आप देखोगे तो यहाँ पे हम लोग अपने सर्वर वगैरह का पोर्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं, सर्वर डॉट, ठीक है। तो अब STS है तो आपको बता देगा, देखिए कंप्यूटिंग, ये देखिए सर्वर डॉट पोर्ट, तो STS बहुत सारी चीजें आपको बता देगा। देखिए कल मैंने इक्लिप्स में, हम लोगों ने पिछली वीडियो में जब इक्लिप्स में किया था तो यहाँ पे कोई सजेशन नहीं आ रहा था, बट क्योंकि ये STS है तो आपको ये बता रहा है कि आप सर्वर डॉट पोर्ट यूज कर सकते हो, यहाँ पे मेल डॉट पोर्ट यूज कर सकते हो, red, redis dot port use कर सकते हो, ऐसा करके बहुत सारे यूज कर सकते हो। या जैसे आपको यूज करना है यूजर नेम, तो आप देखोगे आपके पास बहुत सारे यूजर नेम है, जो भी यूजर नेम चाहिए वो आप ले, ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे यूजर नेम आप यूज कर सकते हो, या आपको यूआरएल चाहिए तो आप यहाँ पे बहुत सारे यूआरएल यूज कर सकते हो। तो ये STS क्या कर रहा है, आपको सजेस्ट कर रहा है। ये चीज आपको इक्लिप्स में नहीं मिलेगी, अलग से आपको प्लगइन download करना पड़ेगा। चलिए भाई मैं पोर्ट को बदल देता हूँ एक बार, ठीक है। आप सेम भी रख सकते हो एट्टी एट्टी या eight eight two eight two भी कर सकते हो, ठीक है। ऐसे करके आप अपने कॉन्टेक्स्ट पाथ को भी यूज कर सकते हो। कॉन्टेक्स्ट देखिए, देखिए server dot servlet dot context path, इसको भी आप चेंज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट कॉन्टेक्स्ट पाथ ये यूज नहीं करता है। तो यहाँ पे आप पूरे एप्लीकेशन की प्रॉपर्टी, एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज में पूरे एप्लीकेशन की सेटिंग करते हो, कॉन्फ़िगरेशन करते हो। जैसे आपको डेटाबेस की सेटिंग करनी है तो यहीं पे डेटाबेस की सेटिंग करोगे, ठीक है। चलो भाई ये बढ़िया चीज हो गई। अब एक बार आते हैं और यहाँ पे हम लोग अपनी पॉम डॉट एक्सएमएल देखते हैं। पॉम डॉट एक्सएमएल में देखिए कौन कौन सी डिपेंडेंसीज है आपके पास। देखिए सबसे पहले जेपीए की डिपेंडेंसी आ गई, हालांकि जेपीए हम लोग यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन मैं, मैंने, मैंने आपको सिखाया था ना, बताया था, ठीक है, वो वाली चीज बताने के लिए सिखाया था कि आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम स्प्रिंग वेब सर्विसेज, सॉरी ये वेब, वेब के लिए, ठीक है, एमवीसी वगैरह के लिए। उसके बाद ये वेब सर्विसेज के लिए, और उसके बाद यहाँ पे देखो जावा कनेक्ट, अपना डेटाबेस का कनेक्टर आ गया, और नेक्स्ट हमारा टेस्टिंग के लिए डिपेंडेंसी है। तो सब कुछ बढ़िया हो रहा है, बट हम लोग डेटाबेस नहीं यूज कर रहे हैं तो मैं इसको कमेंट कर रहा हूँ। जेपीए नहीं यूज कर रहा हूँ तो जेपीए को कमेंट कर रहा हूँ, जब यूज करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद वेब यूज करूंगा, स्प्रिंग वेब सर्विसेज अभी तो नहीं यूज करूंगा, ठीक है, अभी तो नहीं यूज करूंगा। उसके बाद हम अभी ये कनेक्टर भी नहीं यूज करेंगे तो इसको भी हम लोग क्या कर देंगे, बंद कर देंगे, ठीक है, कमेंट कर देंगे। सब कुछ परफेक्ट है। अब मैं एक कंट्रोलर आपको बना के फिर से इसमें भी दिखाता हूँ, ठीक है। तो सिंपली हम लोग अपने इसी पैकेज में राइट क्लिक करते हैं और न्यू पे जाते हैं और यहाँ पे क्लास पे चलते हैं जिसका नाम देते हैं टेस्ट कंट्रोलर। टेस्ट कंट्रोलर बन गया और इसी के ऊपर हम लगा देते हैं अपना कंट्रोलर, कंट्रोलर जो हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है, कंट्रोलर। और यहाँ एक फंक्शन बना देते हैं पब्लिक स्ट्रिंग हैंडल हैंडल टेस्ट, ठीक है। और हम लोग सिंपली यहाँ से रिटर्न कर देंगे this is project using S T S और इसको बंद कर देंगे। अब हम चाहते हैं कि भैया ये एज इट इज रिटर्न हो एज अ स्ट्रिंग, तो आपको सबसे पहले तो मैपिंग करनी है, तो हम लगाएंगे रिक्वेस्ट मैपिंग। रिक्वेस्ट मैपिंग में सिंपली हम लगाएंगे स्लैश और मार देंगे टेस्ट, परफेक्ट है। उसके बाद हम लगाएंगे रेस्पॉन्स, रेस्पॉन्स बॉडी। ये रेस्पॉन्स बॉडी किस लिए भैया? ये टेक्स्ट एज इट इज वापस जाएगा एज अ रेस्पॉन्स, कोई भी यहाँ पे व्यू नहीं है। अगर आप रेस्पॉन्स बॉडी लगाओगे तो वो इस पेज, इस, इस पेज का व्यू ढूंढने लगेगा, ठीक है, व्यू नेम कंसिडर हो जाएगा। तो ये सब कुछ हो गया। अब हम अपने प्रोजेक्ट को सिंपली रन करते हैं। तो सिंपली प्रोजेक्ट को रन कैसे करोगे, बहुत बढ़िया ऑप्शन है STS में। सबसे, सबसे पहला तरीका कल वाला है, आप क्या कर सकते हो, इसी वाले एप्लीकेशन को रन कर सकते हो, अपने मेन प्रोग्राम को, मेन, मेन क्लास को रन कर सकते हो राइट क्लिक करके रन एज, ठीक है, run as, run as Java application. But अगर आप देखोगे तो यहाँ एक ऑप्शन है रन स्प्रिंग बूट ऐप, तो आप स्प्रिंग बूट पे क्लिक कर सकते हो, बढ़िया ऑप्शन है, ठीक, स्प्रिंग बूट पे क्लिक कर दो और आपसे ये पूछेगा, इसको अलाउ कर दो, ठीक है, और थोड़ा सा टाइम लेगा और आपका एप्लीकेशन सिंपली रन हो जाएगा। अब देखो इधर, तो देखो Tomcat started at port number 8282 और सिंपली आपका प्रोजेक्ट रन है। तो आप लोकल होस्ट 8282 पे इसको एक्सेस कर सकते हो। दिखाता हूं मैं आपको, आ जाते हैं और लिखते हैं यहाँ पे local host, local host colon 8282 enter करते हैं। सो आपका प्रोजेक्ट चल रहा है, बट आप यूआरएल आपने क्या बनाया है, यूआरएल आपने टेस्ट कंट्रोल में बनाया है टेस्ट, तो हम लोग टेस्ट यहाँ पे यूज करेंगे, लिखेंगे स्लैश टेस्ट। सो आप देखोगे this project is using S T S. I think समझ में आ गया आपको, काफी चीजें आप समझ गए, ठीक है। तो आप STS हम लोग यूज करेंगे काम करने के लिए, और स्प्रिंग बूट का जितना भी प्रोजेक्ट बनाएंगे हम लोग पूरा किस पे बनाएंगे, STS पे बनाएंगे। स्प्रिंग बूट का सारा प्रोजेक्ट STS पे ही बनाएंगे। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। चलो भाई बढ़िया समझ में आ गया। अब आपके पास और भी ऑप्शन है। चलो भाई ये तो STS की कहानी होगी, STS में चीजें कैसे बनाना है, कैसे चीजें बनानी है। और पिछले वीडियो में मैंने स्प्रिंग इनिशियलाइजर भी बताया था, तो आप वहां से भी बना के इंपोर्ट कर सकते हो चीजों को, ठीक है। अब आ जाते हैं, देखो आप STS के जो टूल्स हैं वो VS Code के लिए भी है। तो आजकल VS Code बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो आप क्या कर सकते हो, इसी STS को VS Code के साथ भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको VS Code के साथ यूज़ करना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे बताइएगा, हम एक वीडियो उसके लिए भी लाएंगे कैसे आप अपने स्प्रिंग को कॉन्फ़िगर कर, कर सकते हो अपने VS Code के साथ, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। चलिए नेक्स्ट वीडियो से हम लोग कुछ स्टार्ट करते हैं अपना प्रोजेक्ट। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग कुछ स्टार्ट करते हैं कि भैया MVC वगैरह, JSP वगैरह कैसे आप स्प्रिंग बूट में यूज़ करोगे, और भी कुछ चीज़ें हम लोग लाते हैं कि भैया JPA वगैरह को कैसे कॉन्फ़िगर करके क्रड ऑपरेशन वगैरह परफॉर्म करोगे, ये सारी चीज़ें लाते हैं और कुछ यूजफुल चीज़ें आप करते हैं और वेब से रिलेटेड चीज़ें फोकस करते हैं। उसके बाद हम लोग अपने रेस्ट एपीआईज बनाएंगे, किसकी हेल्प से, अपने स्प्रिंग बूट की हेल्प से। सो आई थिंक आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, अ, मतलब फील आ रहा होगा, ठीक है। अगर आपको थोड़े बहुत भी चीज़ें समझ में आई तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिए अपने फ्रेंड्स के बीच में। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।